आज हम समझें क्लास 6 का चैप्टर नमबर 5 जिसका नाम है कैंडी जैन एंड प्रोफेसर बोगले इसमें दो स्टोरीज दे गए हैं दोनों स्टोरीज बहुत ही इंटरस्टें हैं तो एक जो स्टोरी है वो पंडोरास बॉक्स एक ऐसा बॉक्स होता जिसमें इविल्स जो बु जाते हैं उनके द्वारा उसे गिफ्ट दिए जाता है और उस गिफ्ट को कहते ही के वो उसे खोल देती जिए उसके फादर ने हमाईशा उसको बाद बोली है कि आप इस बॉक्स यह नहीं कोलेंगे ठीक है तो उसी बॉक्स के खोलने से उसमें बहुत सारी जो Яं तो इसह स्टोरी है कि किस तरह से पंडुरा बॉक्स कैसे खुलता है और पंडुरा बॉक्स की आगे क्या स्टोरी है चिक पढ़ते हैं चेप्टर में लिटल केंडी जैन वाज लिटल गर्ल ऑफ 11 से जुआ रहें जो है वह एक क्यूरियस मतलब होता है बहुत ही जिग्यासू क हर बात को जानने की इच्छा हो ना ठीक है तो जिग्यासू प्रबरती प्रबरती मलब उसकी जो habit है वो जिग्यासू टाइप की है तो वो 11 साल की एक लड़की है लड़की थी तो यहां पर जो केंडी जैन थी वो 11 साल की लड़की थी she always got into scripts scripts का मतलब होता है मुसीबत या फिर problems ठीक है वह हमेशा problems में पढ़ जाती थी and could not stay out of trouble तो और वह समस्या से कभी भी problem से trouble से मुसीबतों से दूर नहीं रह सकती थी she loved to ask questions उसे question करना बहुत ज्यादा पसंद था and ask them और अकसर उन्हें क्या करती थी पुछा करती थी so often that everyone got tired of her और इसी वज़े से हर कोई उससे क्या परेशान रहते थे सब लोग तो candy jen had an old neighbor candy jen की एक पडोसी थे बहुत बूड़े ठीक है who was a gardener जो कौन थे जो एक माली थे but everyone called him professor बोगले पर हर कोई उन्हें क्या बूलाता था professor बोगले because he loved to read क्योंकि उन्हें पढ़ना बहुत ज्यादा पसंद था और वो हमेशा पढ़ते ही रहते थे he was the only person who could answer all of candy jen's questions तो वो एक ऐसे परसन थे ऐसे वेक्ट थे जो हमेशा ही मतलब candy jen के सभी सवालों के answer दे सकते थे और वही हमेशा answer उसके दे सकते थे ठीक है और किसी के पास candy jen के question का answer नहीं होता था तो वह जब भी problem होती तो उन्हें के पास जाय करती थी one day candy jen's father said to her एक दिन candy jen के पिता ने उसे कहा तो candy jen के पिता ने कहा candy jen you are a pandora's box candy jen तुम क्या हो तुम एक pandora's pandora का box हो I never knew what you are going to do next मैं नहीं जानता तुम आगे क्या करने जा रही हो curious candy jen जो उत्सुख candy jen थी वह अपने पिता की तरफ देख थी looked up at her father तो वह अपने पिता की तरफ देख थी and said और कहती है but father लेकिन पापा I am neither pandora नहीं मैं pandora हूं और nor a box नहीं मैं एक box हूं हर father road उसके पिता जो है वह जो जो से हसने लगते रोड मतलब था बहुत जो से हसना confused candy jen run out to see professor boogle जो candy jen थी वह confused हो गई कि उसके पिता जी उस पर क्यों हस रहे हैं तो वह किसकी तरफ भागी वह professor boogle को देखने के लिए बहुत तेज भागी उनको ढूनने के लिए who was reading in the garden जो क्या कर रहे थे जो garden में पढ़ रहे थे प्रोफेसर भोगले प्रोफेसर भोगले तो वह जलाती हुझाती है कि प्रोफेसर भोगले प्रोफेसर भोगले तिल मी मुझे बताओ who is a pandora's box पंडोरा's box कौन है तो my father called me a pandora's box मेरे पिता मुझे क्या बुलाते है मेरे पिता ने मुझे कहा कि तुम एक pandora का box हो प्रोफेसर भोगले प्रोफेसर भोगले प्रोफेसर भोगले प्रोफेसर ने केंडी जैन की तरफ देखा and smiled और मुस्कुराए child बच्चा it is not who यानि यह कौन नहीं है but what यह क्या है come and sit तो आओ मेरे पास बैटो while I tell you a story मैं तब तक मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ तो यहाँ पे स्टार्ट होती है पंडोरा's box की कहानी many centuries ago century मतलब सताब्दी सताब्दी कितने की 100 साल की ठीक है बहुत centuries पहले सताब्दी पहले the Greek believed जो Greek थे वो विश्वास करते थे God यानि भगवान में who were like men जो कैसे देखते थे जो मनश्यों के तरह देखते थे but were very strong लेकिन हम मनश्यों से बहुत ज़्यादा strong थे वो बहुत ज़्यादा मजबूत थे ठीक they could change themselves into anything वह अपने आपको किसी भी रूप में बदल सकते थे mortal man, animals, plants and or monsters mortal man मतलब होता की जान लेवा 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 मनश्यों यानि कि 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 जान लेवा जैसे कोई भी खूंखार जानवर बन जाता है ठीक है या फिर किसी भी सैतान का रूप ले सकते थे तो इतने मजबूत थे और उनके पास कुछ सकतियां थे ठीक है तो their greatest God was Jews और उनके जो महान देवता थे वो कौन थे उनका नाम जीवस था ठीक, he was very angry with mortals और इसी बास से जो mortals men थे यह जो अपने आपको किसी भी रूप में बदल सकते थे उनसे बहुत ज़्यादा गुसा थे because they used fire क्योंकि उन्होंने इंसानों का भुरा करने के लिए क्या किया fire का use किया the fire was stalling from juice by another god called prometheus जो fire थी वो चुरा ली गई थी किसके द्वारा एक अन्य देवता थे जिसका नाम था prometheus तो juice ordered the creation of the first woman तो juice ने किसको order दिया juice ने एक order दिया एक मिट्टी की lady बनाने के लिए ठीक है मिट्टी की lady बनाने के लिए her name was Pandora और उसका नाम क्या था उसका नाम Pandora था and she sent she was sent to the earth और उसको प्रतिवी पर भेजा candy jen eagerly looked at the professor candy jen बहुत उस्चुकता से प्रोफेसर की तरफ देख रही थी Pandora was given a box तभी जो प्रोफेसर है वो कहते है Pandora को एक box दिया गया she was told never to open it तो उससे कहा गया कि तुम इसे कभी मत खोलना now Pandora was given money good qualities Pandora को बहुत सारी qualities दी गए यानि अच्छाईयां दी गए along with curiosity और एक सुकता वाली चीज के अलावा जो एक सुकता वाली फीलिंग्स होती कि कि किसी भी चीज को जानने की इच्छा इसके साथ उसके जो पंडोरा थी उसको बहुत सारी अच्छाई अच्छाई वाली चीज देगी पर एक बुराइदी वह क्या वह जिग्यासू यानि जिग्यासा ठीक किसी भी चीज को जानने की इच्छा इन फैक्ट सी वाज वे एज क्यूरियस एज यू आर वह इतनी क्यूरियस थी चैसे की तुम कौन थी किटी जैन चीक तो पंडोरा का कंपेज्जन प्रोफेसर भोगले किस से करते हैं केंडी जैन से करते हैं she was she so inquisitive about the box तो जो inquisitive मतलब होता जिग्यासा तो उसके अंदर इतनी ज़्यादा जिग्यासा थी उस box के बारे में इसलिए that she opened it उसने क्या किया उसको खोल दिया out of the box came all the evils in the bird जैसे उस box को खोला वैसे ही सारी बुराईया जो थी वो विश्रु में fell गए संसार में fell गए it is said that at the bottom of the box only hope prevent ये कहा जाता है कि सिर्फ उसमें एक ही चीज बची थी box के bottom यानि box के बीच में जिसका नाम जैनी जो थी hope ठीक है अच्छा आशा जिसे बोलते हैं हम लोग अगर कोई भी बुरा काम होता है तो हमें हमारे अंदर एक आशा अच्छाई की उम्मिद होती कि शायद ये काम जो हो रहा है वो अच्छा हो जाए ठीक है तो वही होती आशा अच्छाई की hope ठीक आशा इसलिए पंडूरा के बॉक्स का मतलब क्या है इनवाइट ट्रवल यानि की मुसीवत को बुलाना केंडी जैन फिनिश्ट प्रोफेसर बोगले इस तरह से केंडी जैन ने अपने स्टोरी जो थी वो फिनिश करी और केंडी जैन को बुरी स्टोरी बताई वेल, see little, see here little girl तो मुझे प्रोफेसर बोगले कहते हैं कि देखो तुमने इस स्टोरी में देखा यू आर आलवेज आसकिंग कोशन तुम हमेशा ही कोशन पूस्ती रहती हो You are also very curious about things तुम हर चीज के बारे में बहुत ज़्यादा जिग्यासु रहती हो यानि जिग्यासा रहती तुमारे अंदर And this gets you into the all kinds of trouble और यही तुमें यही जिग्यासा जो है वो तुमें हर प्रकार की मुसीबतों में पसा देती है है नहीं हर प्रकार की मुसीबतें इससे तुम्हें पकड़ लेती हैं Candice and you can get into trouble even when you are eating Candice and तुम तब भी मुसीबत में आ सकती हो जब तुम खाना खा रही होती हो So your parents and everyone else never know what is going to happen next इसलिए तुम्हारे जो पिताजी हैं या Guardians हैं और बाकी लोग हैं वो नहीं जानते कि तुम अब आगे क्या करने चाह रही हो That is why your father called you a Pandora's box इसलिए तुम्हारे पिता ने तुम्हें क्या बोला तुम्हें Pandora's box बोला यानि Pandora का box बोला यानि सब कौन कह रहा है प्रोफेसर बोगले कह रहा है अब यहां पर केंडीजेन कह रहे नाव एंड़स्टैंड अब मैं समझ गई हूँ Are there more stories like this क्या तुम्हारे पास और इसी तरह की stories है Tell me some more मुझे कुछ अगर है तो फिर मुझे और बताओ तो प्लीज प्रोफेसर बोगले बैग्ड केंडीजेन तो जो रिक्वेस्ट करती है केंडीजेन प्रोफेसर बोगले से I will tell you one more तो प्रोफेसर बोगले कहते हैं मैं तुम्हें एक और story सुनाता हूँ तो and others you will have to find your own और जो बाकी है वो तुम अपने आप ढूंडना अपने आप खोजना छिक said the professor प्रोफेसर ने कहा long ago यहीं बहुत समय पहले लंबे यहीं लंबे टाइम पहले Midas was the king of Pesinas जो Midas था वो Pesinas का राजा था He asked one companion of dynosist a god to grant him the gift of turning whatever he touched into gold तो उसने जो एक भगवान थे उनके भगवान के साती थे जिनका नाम dynosist है उनसे एक permission मागी to grant him यहनि उनसे एक gift मागा to turning whatever he touched into gold यहनि जिस भी चीज को छुए वह गोल्ड यानि सोने में बदल जाए उनसे एक gift मागा किससे डynosist से जो की एक देवता थे ठीक है देवताओं के यहनि साती थे ठीक है Midas was granted his wish Midas को उसकी wish मिल गई so everything what kind Midas touch तो इसलिए उसको क्या को यहनि जो भी चीज Midas touch करता था food, water and flour इसलिए यहनि everything that kind of Midas touch यहनि जो भी Midas के touch में जो भी चीज़े आती थी food, water, flour तो जैसे खाना, पानी और fool turn into gold और वह किस में बदल जाते थे वह सोने में बदल जाते थे he could not even eat food, यहनि वह खाना तक नहीं खा सकता था then one day his daughter touched him और एक दिन उसकी जो बेटी थी उसने उसे चू लिया उसकी बेटी ने King Midas को चू लिया and he was gloomy और वह दुखी हो गया guess what happened, सोचो क्या हुआ, यानि अंदाजा लगाओ कि क्या हुआ, यह कौन कहता है, प्रोफेसर बोगली कहता है, किस से, कैंडी से, कैंडी जैन से, चिक, जो प्रोफेसर हस रहे थे, उनसे कहा, किस ने, कैंडी जैन ने कहा, now a person who is always lucky, वह अब वह व्यक्ति, जो वह हमेशा भागे साली कहलाएगा, it is sad to have the Midas touch, जिसको Midas का touch मिलेगा, यानि Midas का touch मिलेगा, यानि Midas का touch जिसके पास होगा, वह person हमेशा ही, बागे साली कहलाएगा, explain professor बोगले, प्रोफेसर बोगले ने, explain किया, but professor, what happened to the doctor, पर जो, जो कैंडी जैन थी, उसने पूछा, कि फिर उनकी पुत्री का क्या हुआ, After Midas's daughter was turned into the gold, यानि Midas की जब पुत्री सोने में बदल गई, उसके बाद, he hated the power that he had asked for, वह अपनी, जो उसने मांगी थी power, उससे नफरत करने लगा, He prayed to dynasus, उसने प्रातना की किसे, dynasus से, who told Midas, और who told, उन्होंने बताया, Midas को, to wash himself in the river Pactolus, कि अपने आपको, किसमें दोले, अपने आपको Pactolus नदी में साफ कर लिया, फिर अपने एक, जैसे नहीं, Pactolus नदी में, किने दी में नहा ले, He washed है, धोले, ठीक है, When King Midas did so, और इस तरह, Midas जो थे, King, उन्होंने ऐसा ही किया, His power washed away, उन्होंकी जो सक्ती थी, वह बह गई, and flowed into the river, और वह उसमें बह गई, यानि उन्होंने अपने आपको, जो पावर थी, वह उसमें धो दी, और अपने आपको, उन्होंकी जो सक्ती वह रिवर में बह गई, ठीक, and everything that Midas had turned into the gold took its original form, और जो भी Midas ने चीज़ें चुई थी, वह अपने original वास्तविक रूप में आ गई, इस थरह से, तो, finish the professor, इस थरह से प्रोफेसर ने पूरी स्टोरी फिनिश कर दी, suddenly Candy Jan started clapping, और तुरंती, जो अचाना की Candy Jan ने क्या किया, त उतना अच्छा था, तो जो प्रोफेसर बोगले हैं, वो भी आशेरजनक रजाते हैं, उसके इस action से, क्विस्ट मतलब होता है, हसना, चिक है, तो इस थरह जो प्रोफेसर बोगले हैं, वो भी हसने लगते हैं, साथ में, क्यूंकि Candy Jan जो है थी, वो भी ताली बजाकर हस रही तो और कह रही थी कितनी अच्छी छोटी सी यह स्टोरी है, वाट लिटल फणी स्टोरी, यानि यह कितनी मजाख्टूरी थी, तो ओ प्रोफेसर, तो दा स्टोरी आफ किंग माईडस आलसो तेल्स अस, इट इस बैट तो वांट मोर थिंग्स, तो अरे प्रोफेसर, तो केंडी जैन कहती, इसलिए जो स्टोरी आफ किंग माईडस की थी, वह हमें बताती है कि it is bad, यानि यह बुरे ही चीज है, कि हमें अधिक चाहिए, यानि हमें ज़्यादा चाहिए, things that we really need, जिनकी हमें आवेश्रक्ता है, हमें उतना ही उतना ही चाहिए, उससे ज़्यादा चाहना क्या है, वो bad है, यानि बुरा है, these old stories are so useful, यह पुराने कहानियां कितनी प्रियोग पूर होती हैं, यानि कि useful होती हैं, वान लिए कितनी लाबधायक होती हैं, for our everyday situations, क्योंकि हम अपनी लाइफ में ऐसी situations महिशा देखते रहते हैं, तो एक्सलेम्ड केंडी जैन, और नहीं केंडी जैन ने इस तरह से विलकुल आश्यरे पूरवक ऐही बात कही, ठीक है, एस तरह से कही, smiling professor बोगले replied, जो smiling, जो smile कर रहे थे, हां सरह थे, यही स्टोरियां हमारे लिए बहुत ज़्यादा useful है, myths are stories about the past, जो पुराणे कहानिया हैं, वह किसे न किसी चीज़ को बारे में बताती हैं, पुरानी चीज़, यानि past के बारे में होती हैं, myths मतलब होता है कि जो पुरानी, जो कहानिया होती हैं, तो यह हमें किसी न किसी past stories के बारे में बताती हैं, sometimes they tell stories of the heroes of a culture, और कभी-कभी यह story आं क्या करती हैं, यह story हमें heroes of a culture, हमारी संस्कृती के कुछ heroes की story आं भी बताती हैं, कि किस तरह से हमारे प्राचीन काल में भी कुछ heroes थे, ऐसे उन्होंने अच्छे-च्छे काम किये, and sometimes they are about imaginary people or creatures, और कभी-कभी यह जो कहानिया हैं, वो imaginary, यहनि की कालपनिक होती हैं, कालपनिक लोगों कालपनिक प्राणियों के बारे में होती हैं, through these stories we learn about the rules of the society, यहीं story ओं कित्रू हम क्या सीखते हैं, हम rules सीखते हैं, किसके society है, and also the way they lived है, और और तरीके सीखते हैं, कि हमें कैसे, वो लोग कैसे रहते थे, प्राणिकाल में, every culture has its own mythology, हर एक culture की अपनी एक अलग कहानी, यानि ancient, पुरानी प्राणिक कहानी होती है, चिक, mythology, अनि ancient myths, यानि प्राणिक कहानी होती है, that is so wonderful, I want to know more, said the extreme excited candy gen, तो candy gen बहुत ज़्यादा हुसाइथ होती है, और वह कैती, यह तो बहुत अच्छा है, that is so wonderful, I want to know more, मैं और जानना चाहती हूं, candy gen, you go to the library, and found out what, तो candy gen से काउन कहते हैं, प्रोफेसर बोगले कहते हैं, तुम लाए बेरी जाओ, और वहाँ, खोजो, क्या, क्या खोजो, the angels, यह भी एक story होगी, तो the angels, खोजो, heel, heel, इस बार इसके बारे में खोजो, herculean efforts, ठीक है, इसके बारे में खोजो, and hotas hadas, तो इन सबी का मतलब खोजो, कि यह सब क्या है, जैसे कि अभी pandora's box की, यह pandora's box था, ठीक है, उसकी भी एक अलग story थी, mydas touch था, तो mydas touch की भी अलग story थी, ऐसे ही यह stories है, अब इनके बारे में, तुम इनका मतलब क्या है, तुम खुद पता लगाओ, तिक, Candy Jen found Greek mythology, Candy Jen ने पाया, कि जो Greek mythology है, यानि जो Greek dharmic pustak है, जो बहुत पुरानी प्राचीन है, वो बहुँदा interesting है, that she went to the library, यानि उसने क्योंकि Greek mythology के दो स्टोरियां सुनी थी, प्रोफेसर बोगले से, इसलिए उसने पाया, कि Greek mythology बहुत जाता interesting है, ठीक है, so see that she went, इसलिए वेकां गई, she went to the library to find the answer, और अपने आंसर कोजने के लिए कहां चलीगी, लाइब्रेडी में चली गई, और इस तरह से ये स्टोरी यहीं पर खतम होती, I hope आपको chapter समझ में आया होगा, क्योंकि मैंने पूरा प्रियास किया है, आपको समझाने का, इसमें दो स्टोरी थी, एक Pandora's box थी, एक Midas touch की थी, यानि King Midas touch, यानि उसने क्या किया, Pandora box में इविल्स थी, बुराईयां थी, तो उसको, उसको उन बुराईयों को क्या हुआ, उन बुराईयों को एक Pandora की बॉक्स में बन था, जो Pandora को दिया था, जो जी उसने दिया था, और उनसे क्या हो, जब जैसे इस Pandora ने खोला, वैसे उसमें सारी जो बुराईयां थी, वैं संसार में फैल गई, और King Midas Tats, जो था, Midas का, तो उसमें क्या था, उसमें जो सोना था, जिस भी चीज को छूता था, वैं सोने में तबदिल हो जाती थी, बदल जाती थी, और आन्त में क्या हुआ, उसने अपनी बेटी को छू लिया, उसकी बेटी ने उसे चू लिया, तो फिर क्या हुआ, उसकी बेटी भी सोने में बदल गई, और इस तरह से, वैं बहुत दुखी हो गया, फिर उसने उस सक्ती से हेट करना शूरू कर दिया, नफृत करना शूरू कर दिया, और लास्ट में उसने अपनी विश जो थी, वो बापस करने के लिए, किसको बोला, डाइनसिस को बोला, और कहा ये विश अब मुझे नहीं चाहिए, तो उन्होंने उपाय बताया कि तुम जाकर किस नदी में इसनान करो, जो पैक्टोलस नदी थी, उसमें जाकर इसनान करो, उसमें उस उस शक्ति दुख को दो दो, और इस तरह से जो किंग माइडस था, उसने उस शक्ति को दो दिया, और वे जो शक्ति थी वो वे डिवर में बह गई, ठिक नदी में बह गई, और इस तरह से जो चीजें थी, वो सब पहले जैसी हो गई अपने फॉर्म में आ गई ओरिजिनल फॉर्म में तो तो यही स्टोरी आपको कैसी लगी आप लोग कमंट करेंगे और अगर अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करिए और इसी चैनल से जुड़े रहिए आपको आने वाले चैप्टर्स में और अच्छी ची स्टोरियां मिलेंगी और मैं ऐसे ही समझाती रहूँगी तैंक यू